आप सभी को नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएँ। जैसा कि हर त्यौहार की शुरुआत जो होती है मीठे से होती है, वैसे ही आज मैं नवरात्रि के लिए आपके लिए सबसे पहले लेकर आई हूँ lauki ki kheer. तो lauki ki kheer के लिए मैंने एक छोटी लौकी कद्दूकस कर ली है। उस कद्दूकस में मुझे सारे बीज उसके अलग कर लेने हैं। सिर्फ मैंने इतनी ही लौकी ली है कि उसका कद्दूकस जो निकला है वो एक कटोरी के करीब निकला है। फिर मैंने इसे 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ दिया है, जिससे इसका पानी रिमूव हो जाए। मैंने एक पैन में एक टेबल स्पून घी डाला है और फिर मुझे ये कद्दूकस की हुई लौकी डाल देनी है। और लौकी को हमें तब तक भूनना है जब तक वो अपना कलर ना चेंज करने लगे, सिकने ना लगे। उससे उसका जितना भी मॉइस्चर है वो, अ, उड़ जाए, एवोपरेट हो जाए, हमें तब तक लौकी को भूनना है। और जब तक ये चिपकने लगेगी, जब कलर चेंज होने लगेगी, तब मैंने इसमें शामिल किया है 1 लीटर के करीब दूध। जब भी हम खीर बनाएं तो हमें ध्यान रखना चाहिए जो दूध है वो फुल क्रीम होना चाहिए, मलाई निकला हुआ दूध हमें नहीं लेना है, अदरवाइज़ जो टेस्ट है वो उसमें बहुत फ़र्क महसूस होता है। अब मुझे इसे 10 से 15 मिनट करीब धीमी आंच पे इसे काढ़ना है। खीर जितनी देर धीमी आंच पर पकेगी उतनी ही टेस्टी बनेगी। आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि कैसी बनी थी। मैं आपको बता नहीं सकती कि खीर इतनी टेस्टी थी। फिर मैंने इसमें 100 ग्राम के करीब खोया डाल दिया। खोया बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसमें 3 से 4 बड़े चम्मच मिल्क मेड यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जब आप मिल्क मेड यूज़ करेंगे तो आपको शक्कर कम करनी पड़ेगी। शक्कर मैं मीठा कम खाती हूँ, इसलिए मैंने इसमें शक्कर 3 से 4 चम्मच ही शामिल की है। अब मैंने खोए को बहुत अच्छे से इसमें, अ, घोल लिया है, देखना है सारी गुठलियाँ ना रह जाएं, और फिर मैंने इसको 10 से 12 मिनट के लिए पकाया है। फिर मैंने एक पैन में लिया है 1 टेबलस्पून घी और मैंने इसमें तड़के के लिए ड्राई फ्रूट्स तैयार फ्राई करने हैं। ड्राई फ्रूट्स हमें ऐसे फ्राई करने हैं कि वो क्रंची हो जाएं, सॉगी ना हो, और हमें बहुत ज़्यादा देर पकाना नहीं है ड्राई फ्रूट्स डालकर। तो मैंने यहाँ किशमिश, नारियल और काजू को गोल्डन कर लिया है, किशमिश पॉप हो गई हैं। ड्राई फ्रूट्स आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं और आपको कौन सी वैरायटी लेनी है आप वो खुद चूज़ कर सकते हैं। फिर मैंने इसमें ड्राई फ्रूट्स का तड़का देना है और चीनी डालना है। चीनी हमेशा तब शामिल करें जब आपकी खीर को पकने में सिर्फ 5 से 10 मिनट रह गए हों। चीनी डालने के बाद हमें इसे बहुत देर नहीं पकाना है, अदरवाइज़ वो चाशनी बन जाती है। और बस फिर मैंने इसमें 3 से 4 हरी इलायची का पाउडर डाल दिया है। 5 मिनट और मैंने इसे धीमी आंच में कढ़ने दिया और हमारी lauki ki kheer बिल्कुल तैयार है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, ये बहुत टेस्टी बनी थी।